हाय गाइस इस वीडियो में दो मीडिया रिपोर्ट्स हैं। बेरोजगारी भत्ता को लेकर के एक बड़ी न्यूज़ यहाँ पे आई हुई है। यहाँ पे बताया गया कि बेरोजगारों को प्रोत्साहन राशि देने की तैयारी में है यहाँ पे राज्य सरकार। जब कांग्रेस की सरकार यहाँ पे स्टेट में बनी थी तो ढाई हज़ार रुपये देने का वादा किया गया था इनके घोषणा पत्र पर। उसी को लेकर के आर्टिकल आया हुआ है। देखिए यहाँ पे मेंशन भी किया है कि छत्तीसगढ़ सरकार ने शिक्षित बेरोजगार युवाओं को प्रोत्साहन राशि, जिसे बेरोजगारी भत्ता कहते हैं, देने की तैयारी शुरू कर दी है। बेरोजगार युवाओं को प्रोत्साहन राशि के संबंध में गठित अंतर्विभागीय समिति की बैठक 12 तारीख को होना है, ठीक है। ये 12 तारीख के डेट का यानी अपडेटेड आपका न्यूज़ है। उसके बाद तेरह को भी आया हुआ है, यानी आज के डेट का। यहाँ पे बताया गया कि विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस ने सरकार बनने पर बेरोजगार युवाओं को हर महीने ढाई हजार रुपये बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किया गया था, जिसे अभी तक पूरा नहीं किया गया है। लेकिन अब यहाँ पे बताया गया कि प्रोत्साहन राशि देने की तैयारी में है गवर्नमेंट। यहाँ पे अगर हम बात करें नंबर ऑफ यहाँ पे कितने कैंडिडेट यहाँ पे पंजीकृत है, तो 19 लाख से अधिक पंजीकृत है यहाँ पे जो बेरोजगार हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आंकड़े का। आज का मीडिया रिपोर्ट का मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे बताया गया है युवाओं के लिए रोजगार के अवसर तलाशेगी सरकार, सभी विभागों से मंगाई जाएगी जानकारी। इस योजनाओं में कितने युवाओं को जोड़ा गया है वो यहाँ पे देखा जा रहा है। यहाँ पे आप देखिए, मैं आपको जो अभी आर्टिकल बताया उसी के आगे के पार्ट यहाँ पे आज के मीडिया रिपोर्ट्स में भी आया हुआ है। बताया गया छत्तीसगढ़ सरकार प्रदेश के शिक्षित बेरोजगार युवाओं को प्रोत्साहन राशि देने के बजाय अब उन्हें विभिन्न शासकीय विभागों की योजनाओं के अंतर्गत रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने पर जोर दे रही है, ठीक है। मतलब कि बेरोजगारी भत्ता जो ढाई हज़ार रुपये मिलना है वो तो ठीक है, लेकिन अलग से अगर उनको और कहीं पे काम दिया जा सकता है किसी भी डिपार्टमेंट में कोई भी योजना के अंतर्गत, ठीक है, अगर दिया जा सकता है तो वो यहाँ पे मौके को तलाश कर रही है यहाँ पे गवर्नमेंट। और जितने भी विभाग हैं उन सब का अंतर विभागीय समिति का बैठक हो रहा है और ये चर्चा किया जा रहा है। आगे का कोई भी अगर अपडेट आता है कब से देने वाला है या कुछ भी जिस चीज़ के बारे में कुछ भी अगर विस्तार से जानकारी अगर आती है तो आपको बता दिया जाएगा।